पूरा अंदर निकाल के जपी कटमार के लिए बहुत अच्छी ताजी-रावस्मच्ची मिलीए ये एक चमच विनिगल है थोरी कोतमीर है और डेर चमच चावल का आटा है और ये आदा चमच गरम मसाले की पॉडर है ये गरम मसाले की पॉडर है हमने इसका इसमें की मैं किचन में बना के दाले हैं ये गरम मसाला है है आधी चमच और ये नमक है आधी चमच आधी चमच कश्मीरी लाल मिर्ची पोड़े अलग तरीकी से मच्ची फ्राय बता रहें। पहले चावल काटा दलेंगे। फिर ये विनिगल दलेंगे। फिर ये गरम मसाला दलेंगे। फिर ये नम्मक एट करेंगे। ये हल्दी एट करेंगे। खीच कारीट कशमिरी पेंड़ रेट करेंगे सब्सक्राइट में सब्सक्राइब। देखा टोश करें newspaper टोश का know K QR मेंphones कांश में योगा अब इसनाय से मच्छी को अच्छे से कट में भरेंगे अच्छ से लगाए इसको अच्छे से मसाला भर के देखो अंदर भी दालेंगे अच्छे से यह देखो पेट के अंदर भी दालेंगे और फिर इसको ना फिरीज में आदा घंटा या दस मिनिट रखेंगे ना तो ज़रा और टेज बर जाएगा इसमें हाला कि ताजी दाजी मच्ची है बहुत टेश्टी लगेगी आदा घंटा हो गया मसाला रगा के फिरीज में रख्या आदा घंटा हो गया अभी इसको हम फ्राइ करने लिए तेल गरम करने लिए तेल गरम हो गया माशाला देखो अभी इसमें फ्राइ करेंगे तीन-तीन मच्ची फ्राइ करेंगे पूरी एक साथ नहीं दालेंगे अभी मच्ची प्राय एक तरब से हो गई अभी हम इसको प्लटरे और देखो आपको बता रहे अभी इसको भी पलटेंगे देखें कि फस्कलास बन गए यह शर्ब नए तरीके से अभी इसको हम निकाल रहे आपको बता रहे शर्ब करके देखो एक अत्लास करण करण बनने रावस मच्ची फ्राइट अलग तरीके से बनके तयार है अच्छी बनाव खाओ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करो लाइक करो शेट करो प्ली